सोलन में मुखे मंत्री जाराम ठाकुर ने सोलन कसौली और अर्की बिधान सबक शेत्रों में करोडो रुपए के शिला नियास और उद्खाटन किये गए ये कारेक्रम ओनलाइन माधिम से आयोजित किये गए इस मौके पर भाजबा अध्यक्ष सुरेश कशिप स्वास्ते मंत्री राजीब सादल भी विशेज रोप से उपस्तित रहे ओनलाइन उद्खाटन समरो सोलन के नगर परशत में आयोजित किया गया अर्की की 38 करोड की योजनाओं के उद्खाटन किये वही 65 करोड की योजनाओं के शीलानयास भी किये गए वही परवाणू में 65 करोड और 27 करोड के सोलन में शीलानयास और उद्खाटन कर सोलन जिला में विकास की नई इबारत लिखी इस मौके पर मुक्यमंत्री जरामठाको ने कहा कि सोलन अर्की और परवाणू में 195 करोड के उद्खाटन और शीलानयास के गए जिसमें सबसे ज़्यादा उद्खाटन अर्की विधानसवा क्षेतर में किये जा रहे हैं जहां कॉंग्रेस के विधायक हैं उन्होंने कहा कि पिना किसी बेदवाओ के प्रदेश सरकार विकास कर रही है अर्की के उद्खाटन उसका जीता जाकता उधारन है इस मौके पर मंडल महमंत्री भरत सहनी ने कहा कि आत्सोलन अर्की और कसोली विधानसवा क्षेतर में 195 करोड के उद्खाटन और शीलानयास की गए हैं उन्ह उन्हें कहा कि मौके मंदल लगातार करोडो रुपय की योजनाόं को जनता के स्पूर्द कर रहे हैं जिसकी बज़र्चे सभी सोलन बासी बहत खुश हैं उन्हें कहा कि सोलन मंडल इन सभी कारियों के लिए मौके मंदल चल्ण जिला के लिए बड़ा अत्यासिक दिन है मानने मुख्यमंत्री जी आज क्रोडों रुपे की योजनाओं का शिलनास कर रहे हैं और यह अत्यासिक दिन है कल भी पिछले कल भी मानने मुख्यमंत्री जी वाकना घाट में उपस्तित थे और वहां भी टूरिजम और एक्सिलेंसी का एक बहुत बड़ा उडगाटन उन्होंने किया है और इसके बाद आज सोलन विधान सबाद छेतर के जैसे की बिजली बोड की एक तेती के विए सबस्टेशन है उसका उडगाटन था कुछ हमारी शेनलाज थे कुछ पेजल योजनाओं के और काफी क्रोड़ों रुपे की योजना है और प्रमानवों में आदर्निये सैजल जी और रतनपाल जी हरकी में और मानने मुख्य मंत्री जी का आज आशिरवाद प्रबाद थोड़ा आए और सोलन की जनता के आज अत्यासिक देने की क्रोड़ों रुपे की योजना है आज मानने मुख्य मंत्री जी का हम बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहते है आदर्निये सैजल जी का आदर्निये ह हमारे मेंबर आप पार्लेमेंट आधनिश्वेश कश्रफ जी का और सभी विखागों का जिनका आज ये शेलनास और वो करेंगे और माननी मुख्य मंतरी का बहुत बहुत धन्यवाद जोन ने बिदान सबाद 66-36 को इतनी बड़ी क्रोड रुपे की युजनाएं दी हैं